तो दोस्तों वेलकम टो चैनल आज मैं आप लोग के लिए बड़ी या कोलर ले काये हुआ है चाइनिस कोलर में एक्स्टेंडर्ट कोलर ले किया हुआ है यह देखिए आपको यह कॉलर देखने से आपको पता लगेगा यह देखिए राउंड शैप में भी प्लाकर रखके बन कटनवाला कॉलर इसमें बटन लगा हुआ है इमस्वेशे dol destin लगा हुआ है दो प्रसल Dasband segment इसका प्लेकट भी मना Yep यह यह ज़रूर आप लोग देकि लेजीए क्योंकि यह जो प्रस्वेक्ट रांड्षेप में चैनियस कॉलर बनाए हुआ है ठीक अभी आपहए थक आप और इसमें दूसरा और एक बात यह है इसमें जो प्लैकट लगाने का वीडियो में इसमें नहीं डाला हुआ है क्योंकि इसमें टाइम बहुत ज्यादा लग जाता है आपको इसके पीछे एक और वीडियो में अप्लोड कर देता हूं उसमें वो प्लैकट भी आपको मिलेगा समस्टिया, जरूर आप लोग देख लिजिए, ये देखे हिसके नक के लिए जो ये जो पैटन में अने कट के रहा है ‎ंदेर के लिए जो काटते हैं, उसी सब से और इसका जो नेक में किस्तरह काटता हैं कि आप लोग को पहले से बही पता है, वही से मसरम्यंट दे तीन चुवढ़ाई और सवा चार इंच डीप और उदर से यह जो वी नख के लिए में दो इंच का इदर गैप रखा वह ए और साधे आट इंच का डीप भी रहा हुआ है थीके और प्लाइकट के लिए एक्स्क्रा में चेंच लिए हुआ इधर निकेंश हिसाब से इसका कटिंग हो गया हुआ है यह आपको दिखाह रहा हूं कटिंग इसका आल्री हो चुक challenge आभी इसमें हम display कर लगाता है party कट लगाने के बाद में हम कॉलर लगाते पीछी वाले पीश में में भी उसी हिसाब से हमने नेक काटता है जो चाइनिज कोडर और राउंड कोडर में जो काटता है तीन इंच चवड़ाई और एक इंज डीप एक इंज डीप रखके इसको काट के निकल देने का अभी भी आप लोग यह वाला टूल्स जिरूर ले लिए आप लोग को शेप्स बहुत बढ़िया बढ़िया मिल जाएगा कि निक इसका कालर किस तरह काटते करके बताता हूं यदि कि इसका लेंग साड़हस Come साथे सादिंगा है थे बढ़िया हूँ है अभी से बीक में हम मौडे देते हैं मोड के हम कॉलर का शैप बना देता हूँ इसका कॉलर का शैप काटना ही इसका कास बात हो जाता है वह अगल गलत हो गया तो आपको यह परफेक्ट फिनिशिंग नहीं मिलेगा ठीक है यह देखिए एकदम उसमें तीन पिन मारा हुआ है मैंने फिर एक साइड हम सेट्सक्राइब रहके एकदम लेवल कर देता है अभी देखिए इसका मार्किंग में किस तरह करते करके वह जरूर अप लोग द्यान से देख लिए सबसे पहले में डाइंच का एक मार्किंग कर लेता हूँ ठीक है डाइंच का मार्किंग इदर किया और उसके बाद में सबातीन इंच का मार्किंग उदर से कर रहा हूँ जो डाइंच से उपर सबातीन इंच का मार्किंग कर रहा हूँ जो डाइंच इदर भी बनाने का और सावा तीन इंच उपर भी मार्किंग करने का है ठीक है उसके बाद मैं इदर से साड़े चेंच सावा तीन इंच का डबल साड़े चेंच का लंबाई इसमें मार्किंग कर लेता हूँ अब इसको लाइन में बना देने का कि यह सेड़ भी इदर भी हम लाइन में बना देते हैं इसको ठीक है अभी देखिए इसमें एक और मार्किंग हमें करना है इदर से देखिए सावा तीन इंच का मार्किंग इदर कर लेता हूँ चुकि यह सावा तीन इंच का मार्किंग उदर इसलिए करता है जब भी हम करव टूल रखता है तो वह लाइन से हमें उदर कॉर्टर इंच का फर्ग आना चाहिए तिके जो कॉट्रेंज का फारगी तरह आना चाहिए वो करके हमने उदर सबाती इनिज का एक मार्किंग कर लेता हूं क्योंकि हमें कॉलर का शैप एकनम बराबर मिलना चाहिए इसी तरह करब टूल रखके आप इसी तरह शैप बना देने का और इसमें हमें इदर डाइंज का एक मार्किंग किया हुआ है उदर इसका ऑपोसिट साइड में बनाना चाहिए हमें जैसे हमने इस साइड में बनाया वही साइड में इस साइड में भी बनाना पड़ेगा है कि इदर से यूटर मारता है हम कॉलर में उसके लिए सबसे पहले यह देखिए बाहर के वाले साइड में मार्किंग कर लेता हूँ चुंकि हमें इदर कैन्वस कम रखा हुए हमने इसलिए देखिए कि उसके बाद में इसी तरह हम इदर भी वही शेप बना देता है इसका उल्टा शेप मिरर शेप बना देता है इसको ठीक है यह एकदम यूट टाइप में हमने कॉलर बनाया हुए अभी अभी हमने पावने एक इंच का चोड़ाई के इसाब से इसको मार्किंग कर लेता हूँ क्योंकि चाइनी स्कॉलर में पावने एक इंच का चोड़ाई अच्छा रहता है उससे ज्यादा चोड़ाई रखेगा तो हमें फिरिंशिंग बढ़िया नहीं मिल जाता है और में बात यह है चाइने स्कॉलर सा ब्राउन श्याइप में आ जाता है करके हमें पावने एक इंच का ही श्याइप बहुत बढ़िया मिल जाएगा अभी फूल इसी तरह श्याइप देनेगा अपने पावने एक इंच के साप से चोड़ाई तो बन गया कॉलर का आपको देखने से पता लगेगा अभी क्योंकि उसका श्याइप एक्दम यह साइड में आकर यू श्याइप में आ गया हुगा तरसे देखे डाई इस तक हमें ज्यादा रखना है इदर यह मार्किंग में रखके हमें इसको काट के निकाल देना है इदर से हमें तुर्चा शेप बना के हम कॉलर बनाता है इसका थाकि हमारा पैटर्न तो बन गया हुआ है अभी हम इसको काट के निकाल देता हूँ कभी यह कॉलर काटने के टाइम पर इसी तरह पिन मारके काटना नहीं तो कॉलर का शेप इदर उदर चाला जाना है यह देखिए अभी इसको हमने चिपकाया हुआ है कपड़े में एकदम सी शेप में आज़ाएं आज़ा हूँ आज़ा हूँ जाता है यह वहालग इसमें तीन हैं मारक किये हुआ है किए बहुत की इसका किनारा इसी तरह तरह मोड देने के हमने मोड के हम सिर्धा गलू लगा चिपका डैते है इस को एक बार i-ia कर दो आपने फिर इसीितार ने करे इसको काटि कर दोंब निक् sector इक्निक नभी तो एक मिल जाता है इसी तरह पूरा गलो लगा देनЕ के लग लगा कि इसको चिपका देने का आराम से जब सिलाई करने से भी बड़ी हमें इसमें ऑल जाता है इसके बाद में उपर से एक और बार रगा के आयां कर देने के त्व देखिए इसका फिनशिंग इतना बढ़िया गया हूँ है तीके इसी तरह आपको मिल जाएगा अब हमारा कटिंग पूरा हो चको हुआ है इसमें यदि कि इसमें प्लैकट वाला भी कटिंग हो गया हुआ है सब कुछ कटिंग हो गया हुआ है पीछे वाला पीस और कोडर अभी हमें सीधा सिलाई करते हैं इसमें अभी देखिए सबसे पहले ये अंदर वाला लाइन में हमने सिलाई कर देता है सबसे पहले एक पिन मार के इसी तरह एकदम खिनारे से एक दागे का सबसे कैनवास के उपर चड़ना चाहिए एक दागे का चोड़ाई में अभी इसको काट के निकाल देता हूं हम अंदर से ये जो भी अमने नॉर्मल कॉलर करता है उसी तरह आप लोग कर देने का इसमें हमारा सिर्फ ये कॉलर कटिंग में और इसका जो सिलाई में यह थोड़ा फरक है यह देकि इसका किनारा भी इसी तरह काट देने का तभी वो अच्छी तरह हमें मुड जाता है अभी देखिए इसको हम बाहर की तरफ मौड देता है मौड के इसको अच्छी तरह एक बार आयन कर देने का प्रेस कर देने का पहले इसी तरह एक बार मौड देने का मौड के अच्छी तरह इसको आयन कर देने का तभी हमारा कोलर एक दुम बढ़िया बैट जाते है उदर यह देखिए यह हमने आयन करके लेकर आए हुआ है आपको इसका शेप भी बराबर देखेगा तो मालुम पढ़ा पढ़ेगा देखिए अब इसका किनारा हमें एकदम साही सबसे काट की अलग कर देना है क्योंकि सब जगा एक ही चेवड़ाई रखे हमें काट लेना है क्योंकि यह कोटर इंच से ज्यादा खबी नहीं होना चाहिए नहीं तो सबसे अच्छत नब यह हैं हमारा जो प्रसर फूट का एक पैर उतना च्वड़ाई का ज़रूत है हमें कोलर के लिए उससे ज़्यादा ज़रूत नहीं है क्योंकि इसमें डबल सिलाई यह आ जाता है ठीक है अभी हमारा यह खम हो गया अभी इसमें जो बीच में हम एक कट मार देता है इसमें दोनों जगह हमने अलग मार्किंग किया हुआ है वो उदर भी एक एक कट मार देने का प्लोक इसका ज़रूत नहीं है फिर भी हम मार के रखता है क्योंकि हमें उदर नाप उसका बराबर आते कि अगर के पता लगेगा जदे कि हमने प्लैकर्ट सब लगा हुआ है अभी सीधा इसमें कॉलर लगाता है जदे कि कॉलर जैसे हमने नॉर्मल कॉलर लगाता है उसी तरह अंदर से कॉलर लगाता है वही जो एक पायर के चवड़ाई रखके हम से लाई कर देता है इसमें जो प्लैकर्ट आता है प्लैकर्ट के उदर हम इसको लॉकर के स्वाप कर देता है क्योंकि उसका कोलर का लंबाई ज्यादा रख़का हुवा मैंने इसमें ये यह भी बात है आप लोग ब्राबर देख लिजी 5 अब इसका दूसरे साइड भी उसी तरह हम सिलाइगर करके अटैच कर देता आ कभी भी राउन कॉलर के सिलाई में एक बार बात आप लोग जरूर दियान में रिखिए कभी आप लोग कपड़ा ज्यादा खीचिना नहीं जाए ज्यादा खीचेगा था आपका कॉलर में कॉलर का वो जगे में आपको रिंगल साजाएगा अब इधर भी जैसे प्लैकेट आता है वो प्लैकेट के उदर हम इसको स्चॉप कर देता है अब हमारा यह सिलाई तो हो गया अभी इसको एक बार आयन करेगा तो यह बहुत बढ़िया हो जाता है आयन करने के बाद में हम मोड केसी लाइग करतà है अब इसको कॉलर का लंबाय हमें टी करने सबसे पहले lies को इदर लोकर देने के एक बार पिन मार के पिर देर की हमें एक साइड हमें काटने पड़ेगा दूसरा फिर बराबर लेबल में करना पड़ेगा तब सबसे पहले एक साइड हम दोनों साइड कर शाई एकदम बराबर रख्थे ने यह कि इसी तरह कि इतना एक्सेंशन होना चाहिए इसका तो यह हमें वो देखने में अच्छा लगीगा यह देखिए इसको इदर से हम काट के निकाल देता हूँ यह देखिए यह मार्किंग में से हम काट के इसको यह मार्किंग के सबसे हम सिलाई करता है और उससे तोड़ा कौटर रिंज जादा हम काट लेता है यह देखिए हमने अल्डरी काटा हुआ है इसको काट के हमने इसको उल्टा कर देता है उल्टा करके अधर जोड़ देता है उप्ला करके इसाब से हम जोड़ देते हैं इसको दीए ये उल्टा किया हुआ है जरूर ज्यान में रखिए है हमने सीधा उसको उल्टा मौड़ के सिलाई किया अभी फिर देखिए इसी तरह हमने मौड़ देता है तब यहारा कॉलर बराबर शेप में आजाता है यही जो टिप है अपको जो जो कॉलर चानी स्कॉलर में लबा ज्यादा रखिए अपने इसी तरह आपको सेप कर सकते है कि अभी आपको लेंबाई का कोई प्रॉब्लम नहीं का कभी भी चैने स्कॉलर काड़ता है तो आप लोग लेंबाई जादा रिख लो फिर इसी तरह इसको शेप में कर दो ठीक है अभी वो साइड का तो काम हो गया अभी यह साइड में करना है यह साइड में देखिए सबसे पहले यह अंदर वाला खप्ड़ा जो है नीचे वाला उसका जो सबसे पहले मोड के रखना पड़ाईगा अच्छी तरह इसके बाद में यह जो हमने तिर्चा काटा हुआ है इदर इदर भी हमने इसको उल्टा करके इसको सिलाई कर देता है फिर मोड देता है ठीक है इसी तरफ उल्टा उसको मोड के सिलाइगर देने का सिलाइगर के हम सिधा कर देने का तब हमारा ये वाला एंड भी कम फिनिश हो जाता है इदर भी हम एक पयर के सबसे हमने सिलाई रखता है इदर सी मलावन्स फिर वो बराबर वो तिरचर शाइप में हम सिलाई कर देते हैं इसको ठीक है ये तो हो गया भी कि इदर एक पर कट मार देने का तो वह अच्छी तरह में मुड़ जाता है कि इसी तरह कोई चोटी स्कूट्राइबर या टूल रखके इसको एक्दम अंदर से पॉइंट में निकाल देने का बाहर की तरफ अभी हमारा कॉलर लगाने का में काम सारे हो गया हुआ है अब यह देखिए इसको इसी तरह अंदर की तरफ मोड़ देने का बराबर एक बर आएन करेगा तो भी वो बराबर बढ़ जायता है वो बराबर आएन करके बिटाने की बाद में सिलाई करना क्योंकि यह सामने आ जाता है इसलिए इदर फिनिशिंग हमें बड़िये मिलने जाएए वो जरूर दियान में रखना अब यह हमें कौलर डबल सिलाई दूसरा सिलाई कर देने का इदर से जो बाहर वाला सिलाई हमने किया हुआ बाहर वाला सिलाई करेगा तो यह दूनों सेड़ बराबर बैठ जाता है ठीकिए इसको राउंड मार के आएगा तो वो बराबर दिकाय देगा जो हमने पहले से सिलाई किया हुआ है उसका उपर से एक दें कवर हो कि यह सिलाई चले जाएगा यह जो उपर से जो सिलाई करता है उसमें जुरूर आप लोग ध्यान रहके तोड़ टाइम लगा के सिलाई करना क्योंगी यही इसमें सबसे सामने आजाता है और फिनिशिंग भी हमें बड़िया मिलना चाहिए उसी सबसे चलाई करते ना अभी हमारे सिलाई कादम होने वाला है इतना ही हमारे सिलाई इधर अभी जो लोग अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आप लोग ना भूलिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए आप लोग को बड़े-बड़े कॉलर का डिसेन और नेक डिसेन में जरूर आपको दिखा दूँगा और आप लोग को कोई भी डाउट रहेगा तो जरूर आप लोग मुझे मेरा फेस्बुक पेज में आके नहीं तो यह चैनल में आप लोग कमन जरूर कर दीजिए आप लोग को हर किसी को में रिपला देता है जो लोग से लाई करता है कोई मोडल सीधा आप लोग ने मेरा फेस इदर ये जगह आपको तोड़ा संबाल के करना पड़ेगा जरूर आप लोग संबाल के सिलाई करना त्योंकि इदर सिर्फ कॉलर अलगी रखा हुआ है दूसर कोई कपड़ा नहीं है और उसका एकी साइड में हमने कैनवास भी लगा हुआ है उसके वजए से इदर हमें कपड बराबर सिलाई होना चाहिए बहुत सारे लोग मुझे ये रिक्ष्ट किया था ये वाला कॉलर बनाने के लिए और उसमें स्पेशली बानुपरिया नाम का एक सब्सक्राइबर मुझे इमेज भी बेज़ दिया था ये आप लोग को भी अगर कोई जरूत है कोई अच्छे ऐन का तरचका ता चरूर आप लोग मुझे फ़ोट भेज धी जिए मैं जरूर अप कछी लोग लिए भू बना दूंगा अभी भी बहुत सारे लोग ओंगा रिक्ष्ट मेरे करना भी बागी है आप लोग वेट कर दीजिए आप लोग का भी सारे रिक्ष्ट इसी तरह बना के मैं दिखा देने आप लोग को तैंकि फॉर वाचिंग आप लोग ये कोलर ट्राइक करना ना बूलिए कोई भी डाउट अबड़ बागा तो मुझे कमन कर दीजिए